Hello guys, this is Keshav Gupta और मेरे को उम्मीद है आप सबके रिप्लाई व्हाट्सएप पे अब की बार मिल गए होंगे, क्योंकि आज तारीख क्या है, पाँच जनवरी दो हज़ार इक्कीस। ओके, मैंने कल रात को बैठ के सबके रिप्लाई किए हैं, अपनी स्कीम बताई है कि मैं क्या काम करता हूँ और आप मेरे से कैसे जुड़ सकते हैं, अगर आपका लॉस हुआ हुआ है तो कैसे रिकवर हो सकता है, सब मैंने बताया है। अगर आपको भी ये सब क्वेश्चन के आंसर जानने हैं तो आप मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हैं। ओके, अब मैंने क्या ट्रेड ली है, सवा साढ़े ग्यारह का टाइम हो चुका है। सबसे पहले मैं अपना डालता हूँ pin, just minute wait. Hello, तो जी अब मैंने क्या करा है क्या नहीं किया, सबसे पहले जाते हैं ऑर्डर्स पे। ऑर्डर्स ये हैं। सबसे पहले मैंने आज क्या किया, एक लॉट लिया मैंने सत्रह नौ सौ सी का, आपको नीचे दिख रहा होगा यहाँ पे, आ, ये देखिए चालीस पे लिया। फिर मैंने चौवन का टारगेट सेट किया था जो कि कंप्लीट नहीं हो पाया, और बत्तीस के स्टॉप लॉस में मैंने उसको निकाल लिया। ये हुआ था सुबह तीनों ट्रेड में, तो मेरा चार सौ रुपये का लॉस आया, कोई दिक्कत नहीं, ये तो चलता रहता है। अब उसके बाद मैंने लगभग तेईस मिनट पहले, मतलब कि ग्यारह बजे के आसपास, एक short straddle बनाया, सैंतीस तीन सौ सी और सैंतीस तीन सौ पी कॉल और पुट कॉल कर दिया सेल, एक ही प्राइस रेट पे लगभग, ऐसे ही सेल करना चाहिए। अब मैं दिखाऊंगी मेरी पोजीशंस क्या आ रही हैं। तो सबसे पहले दिखाऊंगा पहले BankNifty कहाँ चल रहा है। BankNifty चल रहा है सैंतीस हज़ार तीन सौ अट्ठावन पे। जब ये सैंतीस तीन सौ पे था तब मैंने उसको लिया था। मार्केट अभी सैंतीस चार सौ पे भी गई थी, पर वहाँ से दोबारा नीचे आ गया सैंतीस चार सौ, सैंतीस साढ़े तीन सौ पे चल रही है। तो मेरा क्या प्रॉफिट एंड लॉस आ रहा होगा, आइए देखते हैं। चार सौ रुपये जो मैंने लॉस था, आपको दिख रहा होगा, अगर अगर आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ये देखिए, सॉरी, ये चार सौ रुपये का लॉस पहले का है, ठीक है। तो आज जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस दिखेगा उसमें से आपको चार सौ रुपये हटाने पड़ेंगे, तभी आपको पता लग, लग पाएगा कि short straddle का कितना प्रॉफिट है। short straddle ये बना हुआ है मेरा पर अभी करंटली, ठीक है। तो चार सौ बहत्तर रुपये का लॉस चल रहा है टोटल अभी तक, पाँच सौ रुपये। मार्केट वही फ्लक्चुएशन हो रही है, जब तक ये हज़ार रुपये के लॉस के आसपास नहीं जाता जब तक मैं शायद कुछ ना करूँ उसके अंदर। अगर मैं आपको चार्ट दिखाऊं, चार्ट कहाँ है अपना, trading view, just minute wait, हमारा ट्रेडिंग व्यू कहाँ चला गया भाई। हम्म मैं बहुत फ्रैंकली वीडियो बनाता हूँ, मेरे को कोई एडिटिंग का शौक नहीं है, मैं जो होता है सामने वही दिखाता हूँ। देखो सडनली ये चार सौ चौबीस पर आ गया है अभी बात करते करते आपसे।
चार सौ इक्यावन में भी आ गया, ये ब्रेकआउट है गाइस। तो एक काम करते हैं, फटाफट वहाँ पे ऑप्शन बाइंग करते हैं बिना सोचे समझे, जस्ट मिनट वेट। वहाँ पे लॉस पहुँच गया होगा हज़ार के ऊपर, आराम से पहुँच गया होगा, छः सौ पे पहुँचा है। ओके ओके, तो BankNifty में काफ़ी अच्छी स्पाइक आई है। तो आराम से पहले चार्ट देखते हैं दोबारा से, कोई दिक्कत नहीं। मेरे को लगा बहुत लॉस हो गया होगा वहाँ पे। ओके <clears throat> पंद्रह मिनट का चार्ट है गाइस ये, और काफ़ी अच्छा एक बाउंस बैक आया है। वैसे कायदे में पंद्रह मिनट की कैंडल ऊपर क्लोज करनी चाहिए, मतलब कि चार सौ पचास के आसपास, चार सौ पचास की नहीं पाँच सौ के आसपास ही कर दे, चार सौ पचास से लेकर पाँच सौ के बीच में कहीं। अभी पाँच मिनट बचे हैं इसके अंदर, क्लोजिंग आती है तो हम एक ऑप्शन बाइंग की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं फॉर एडजस्टमेंट, क्योंकि इसके अंदर फिर लॉस आना शुरू हो जाएगा। इसलिए हो भी सकता है कि नीचे वापस आ जाए यहाँ से, पर मार्केट बहुत बुलिश लग रही है आजकल, तो कुछ भी हो रहा है पता नहीं चल पा रहा यार। थोड़ा सा वेट करते हैं गाइस, अभी चार मिनट ही हुए हैं वीडियो को। और वैसे स्टॉप लॉस की बात करें, स्टॉप लॉस क्या लगाना चाहिए इसके अंदर, तो मैंने दोनों को दो सौ पंद्रह के आसपास ही बाई किया है, और जो सी का प्राइस है वो दो सौ नब्बे के आसपास चल रहा है गाइस। तो एक काम करते हैं, सौ अंक ऊपर, मतलब कि तीन सौ चौदह पे जब ये आएगा तब हम सोच सकते हैं कि हमें ऑप्शन बाइंग करनी है, ठीक है। फिर मैं पचास क्वान्टिटी बाय कर लूँगा और देखते हैं फिर क्या होता है। वो फॉर एडजस्ट, वो एडजस्टमेंट के लिए होगा। अभी फ़िलहाल short straddle के अंदर तीन सौ रुपये का लॉस चल रहा है। यहाँ से अगर ये नीचे आया तो बेटर है, <clears throat> क्योंकि आपने short straddle बनाया है तो आप सोचते हैं कि बस सेलिंग ही कर, करें। अगर उसके अंदर ऑप्शन बाइंग करनी पड़ जाती है तो ना टू मच कन्फ्यूजन उत्पन्न हो जाता है। हम्म। वैसे देखो ये ब्रेकआउट बड़ा अच्छा आया है, और आप देख पाओ मार्केट सुबह खुली थी कहाँ पे, मार्केट खुली थी यहाँ पे, फिर नीचे आई, देन ऊपर गई है, थोड़ा सा होल्ड किया, फिर ऊपर गई, होल्ड किया, दोबारा से अभी ऊपर जाने की कोशिश कर रही है। तो अगर ये सैंतीस पाँच सौ क्रॉस करती है ना तो मैं यहाँ बाइंग कर लूँगा जी। ब्रेकआउट बड़ा अच्छा आया है, ये नीचे जा भी नहीं रहा है। हम्म अगर मैं बात करूँ आज के हाई की, आज का हाई क्या लगा था, आज का हाई था, या हाई पे ही चल रहा है, चार सौ चौवन का हाई था, चार सौ बासठ। एक बाइंग कर लेते हैं गाइस, एक मिनट, आपको लाइव दिखाऊंगा लॉस होता है प्रॉफिट होता है।
आठ सौ नब्बे, ओके। तो एक काम करते हैं, सैंतीस चार सौ का एक कॉल बाय कर लेते हैं। सैंतीस चार सौ का कॉल बाय कितने पे करें, इसको बाय करते हैं पचास क्वांटिटी बाय कर लेते हैं। ओके, ब्रेकआउट तो आ ही गया है, कैंसिल नहीं किया, एक मिनट। अब देखो मैंने बाय कर लिया है, दो सौ अड़तालीस पे हुआ है, ब्रेकआउट वहाँ पे आ चुका है। लेते के साथ ही कॉल का प्राइस नीचे आ रहा है, लॉस होगा दो हज़ार रुपये का, तो मैं निकल जाऊँगा तुरंत। ठीक है, देखते हैं चार्ट पे एक बार। देखो चार्ट तो कह रहा है कि अब ये ऊपर जाएगा, क्योंकि एक मिनट बचा है और ये बहुत अच्छा ब्रेकआउट आया है। अगर मैं अपना पी एंड एल ही देखूंगा तो खतरे में पड़ सकता हूँ। क्यों? क्योंकि वहाँ पे फिर इमोशंस आ जाते हैं बीच में, है ना। तो मेरे को वेट है सैंतीस पाँच सौ तक तो जाए कम से कम, ताकि मेरा टारगेट अचीव हो पाए। गाइस वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, सैंतीस पाँच सौ तक जाए तो मैं इसको फिर वहाँ पे शायद मेरे को थोड़ा प्रॉफिट दिख जाएगा, तो मैं इसको स्क्वायर ऑफ कर दूंगा। पर let's see अभी क्या होता है, अभी तो शुरुआत है ये। मैं अपना पी एंड एल अभी देख ही नहीं रहा। चलो मैं आपको दिखा देता हूँ, वरना आप खाली बैठे हो यार, क्या क्या फ़ायदा। <clears throat> ज़्यादा बड़ा फ़ायदा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? मैंने पचास क्वान्टिटी सी की बाई की हुई है और दो सौ अड़तालीस के प्राइस पे ही चल रहा है, मतलब कि नीचे ही आ रहा है, ऊपर नहीं आ रहा। क्यों? इतनी अच्छी मार्केट ऊपर आई है वो, कुछ प्राइस की दिक्कत हो रही है क्या? क्योंकि आपने खुद देखा कि मैंने चार सौ पचास के आसपास बाई किया, अब ये चार सौ सत्तर पे आ गया है, तो वो क्यों वहीं पे अटका पड़ा है अभी तक? मेरे को तो कुछ गड़बड़ झोला लग रहा है। <laughs> दो हज़ार का लॉस आएगा तो मैं बिल्कुल यहाँ से एग्जिट हो जाऊँगा। ओके, ज़्यादा रिस्क क्यों लेना भाई, है ना। पाँच मिनट का चार्ट अगर मैं खोलता हूँ तो पाँच मिनट के चार्ट पे भी ब्रेकआउट आया है गाइस। ये आप देखो ब्रेकआउट कैसे आया है, ऐसे आया है। इस वाले लाइन उसने ब्रेक किया है, बहुत अच्छे से किया है, ऊपर जाना ही जाना चाहिए। कहाँ तक? सैंतीस पाँच सौ या सैंतीस पाँच सौ पचास तक। यहाँ से सौ अंक की मैं एक्सपेक्टेशन रखता हूँ। अगर मैं बात करूँ फिबोनाची और सुपर ट्रेंड के लेवल की तो अच्छा खासा काम कर रहा है, बाय का सिग्नल ही बना हुआ है। बस थोड़ी सी पेशेंस की बात है, जो हमने अपना टारगेट स्टॉप लॉस सोचा हुआ है वो कंप्लीट हो जाए। अगर ये चार सौ पे जाता है तो मैं फिर सोचूंगा निकलने की वहाँ पे, क्योंकि फिर वहाँ पे भी लॉस मेरे को दिखेगा। इसलिए पी एंड एल मैं चेक इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि मैंने कई बार देखा है पी एंड एल देखते हैं ना तो वहाँ पे आ जाते हैं इमोशंस, और इमोशंस आते हैं तो कभी-कभी जो स्पाइक्स आती है ना ये ख़तरनाक होती हैं। थोड़ा सा वेट ही करना पड़ेगा। एक काम करते हैं, वहाँ पे स्टॉप लॉस लगा देते हैं ताकि कुछ भी हो अपना इमोशंस बीच में ना आए, करेक्ट ना। तेरह सौ का लॉस दिख रहा है। दो सौ अड़तालीस पे सी मैंने बाई किया है और दो सौ बत्तीस का प्राइस इसका आ चुका है। अगर मैं कैलकुलेट करूँ लॉस के बारे में तो मैं इसके अंदर दो हज़ार रुपये का लॉस ले सकता हूँ। दो सौ क्वांट ओ दो हज़ार का लॉस, पचास क्वांटिटी, चालीस का स्टॉप लॉस मैं ले सकता हूँ। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा देते हैं दो सौ अड़तालीस पे या दो सौ आठ पे मैं इसका स्टॉप लॉस लगा देता हूँ। दो सौ आठ, दो सौ आठ, ओके गाइस, स्टॉप लॉस लगाया ना, हाँ जी स्टॉप लॉस लगाया है। पेंडिंग ऑर्डर्स में आपका दो सौ आठ का स्टॉप लॉस आ गया। ओके, टारगेट का भी सोचना बेकार है क्योंकि अभी तो ऊपर जा नहीं रहा वो, है ना।
नीचे आ तो रहा है गाइस फिर से। <clears throat> खतरे की घंटी बज रही है गाइस। <laughs> कोई बात नहीं, अब प्राइस एक्शन पे इतना भरोसा किया है मैंने, कोई बात नहीं भाई। गाइस आपने देखा होगा पुरानी वीडियोस में भी प्राइस एक्शन के बल पे मैंने काफ़ी प्रॉफिट्स किए हैं, अब काफ़ी लॉस भी होते जाते हैं, ऐसी बात नहीं है। सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट आप ठीक रहते हैं, बाकी सब टाइम गलत भी होते हैं, हर बार भगवान नहीं बन सकते आप। तो एक काम करते हैं, जब भी मैं लॉस बुक करता हूँ या फिर प्रॉफिट बुक करता हूँ मैं आपको दिखाता हूँ, तो क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगा गाइस। ओके, मैं करता हूँ रिकॉर्ड उसको बाद में। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने उस टाइम पे आपको रोका था कि मैं आपको बाद में वीडियो रिकॉर्ड करके दूंगा। तो हम जब यहाँ पे थे, यहाँ पे मार्केट नीचे आई थी, अब देखो ये वापस ऊपर जाने को रेडी हो चुकी है, पर दिक्कत ये है लगातार ऊपर नहीं जा रही है, रुक रुक के जा रही है। सैंतीस पाँच सौ का टच करके अब ये नीचे आ सकती है आई थिंक, पर मेरा प्रॉफिट एंड लॉस उतना ही होगा। क्यों, आइए दिखाता हूँ। क्योंकि ये लगातार ऊपर नहीं गया और एक तरह से मैं ऑप्शन बाइंग करके फंस चुका हूँ। देखो अब भी वो दो सौ चौंतीस के आसपास ही है, और जो मैं स्टॉप लॉस लगाया था गाइस वो मैंने कम कर दिया है, दो सौ आठ से दो सौ अट्ठारह पे कर दिया है, और वो फिर से नीचे आ चुका है पाँच सौ को टच करके, ऐसा लगता है मेरे को। कोई दिक्कत नहीं, हम एक्सेप्ट करेंगे अपने स्टॉप लॉस को और इसको मैं स्क्वायर ऑफ कर दूंगा पूरे के पूरे को, क्योंकि इतनी सारी टेंशन बाजी लेने से अच्छा ये है अपना आराम से स्क्वायर ऑफ करो, बैठो देखो मार्केट को, है ना। इसका स्टॉप लॉस हिट होने वाला है, फिर मैं सबको स्क्वायर ऑफ कर दूंगा। वैसे देखो दो सौ बाईस को टच करके ऊपर तो आया है, वैसे भी दो सौ बाईस पे आ रहा है, चलो कोई दिक्कत नहीं।
जज्बातों से बहुत खेल रहा है गाइस ये। <laughs> 219 पर गया है अभी ये। ओके देखो कितनी बड़ी गिरावट आई है भाई, तभी तो इतना ये उछल रहा है। मैं क्या खोला है? अच्छा मैंने एच निफ्टी खोला है, मैं खोला है BankNifty. हाँ BankNifty के अंदर भी काफ़ी भारी गिरावट सी आई है, 500 को टच करते के साथ ही। स्टॉप लॉस हिट तो हो गया होगा अब तक तो मेरा। 224, 225 पे चल रहा है यार अभी। मतलब कि अगर ये 440 के ऊपर रहता है, दोबारा से कुछ अपसाइड पकड़ लेता है तो सही है, वरना अगर 440 के नीचे चला गया ना ये, तो मेरा स्टॉप लॉस हिट होना तय है। हो गया स्टॉप लॉस हिट, ओके हो गया। अब मैं इसको यहाँ से भी स्क्वायर ऑफ कर देता हूँ, बिना बात की टेंशन लेनी बेकार है, है ना। Select all, exit position, yes. वही 2065 का मैंने लॉस आया है, एक्यूरेट था एकदम। तो मेरा आज 2000 रुपये का लॉस बुक हुआ है। और कल भी मैंने एक ट्रेड दी थी, उसके अंदर भी लॉस हुआ था। तो दो दिन से अपने दिन ख़राब चल रहे हैं। पर इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि मैं प्राइस एक्शन पे काम करना छोड़ दूँ या फिर मैं short straddle कैसे ना बनाऊँ। अधिकतर लोगों की डिमांड रहती थी कि भाई तुम लॉस का वीडियो नहीं डालते हो, केवल प्रॉफिट का डालते हो, तो भाई आपके लिए लॉस का वीडियो हैंड टू हैंड। मेरे को टाइम नहीं मिल पाता गाइस। और ऐसा नहीं है कि मैं जिस दिन लॉस होता है उस दिन वीडियो नहीं डाल पाता, प्रॉफिट भी होता है लॉस भी होता है। कभी कभी प्रॉफिट की वीडियो भी रह, रह जाती है। कभी कभी ऐसा होता है कि अभी मैंने वीडियो रिकॉर्ड करी है, हो सकता है ये भी कि मैं इसको रिकॉर्ड करूँ, पोस्टिंग एडिटिंग जो होती है मतलब थोड़ी नॉर्मली वो सब करने में लेट हो जाऊँ, तो फिर रात को मौका मिलता है, फिर क्या डालूँ रात को, है ना। तो अगर जल्दी टाइम मिलता है जल्दी डाल लूँगा, आप देख पाओगे। तो साइकोलॉजी ये रहनी चाहिए कि लॉस होए उसको देखो क्या गलती हुई है। अब जैसे मैं देखूँगा मेरी गलती ये हुई है कि, और ये देखो देखो कैसे इसने खेल बदला है, वाओ। <laughs> देखो ये ऊपर की साइड फिर से भगना शुरू कर दिया है। अगर मैं इसको होल्ड करता हूँ और तो उसका प्राइस क्या चल रहा है गाइस, 235 पे फिर से आ चुका है। ये स्टॉप लॉस लेने के लिए नीचे आया था। चलो कोई दिक्कत नहीं, अब तो हमने अपना स्टॉप लॉस दे दिया है, हमें कोई गम नहीं होना चाहिए। और ऐसे ही मैं आपसे होप करता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना कीमती समय देने के लिए पूरे दिल से धन्यवाद। हेलो गाइस, तो जैसे कि आपको पता है कि अभी मैंने दो हज़ार रुपये का लॉस करवाया है, पर मैंने देखो स्कैल्पिंग करके अपना लॉस रिकवर कर लिया। कायदा यही था कि मतलब कि मैंने जो स्टॉप लॉस हिट करवाया अपना बाइंग की साइड में, वो बाद में कामयाब हो गया। कैसे हुआ? बाद में मार्केट बहुत ऊपर चली गई, अगर आपने देखा भी होगा तो। तो फिर मैंने स्कैल्पिंग करना शुरू किया, मेरे को फिर उसमें टाइम नहीं मिल पाया कि मैं रिकॉर्डिंग कर पाऊँ।
तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, मैंने पहले सैंतीस तीन सौ के दोनों को स्क्वायर ऑफ किया था, कब? ग्यारह सैंतालीस पे। ओके, आपको दिख रहा होगा पच्चीस पच्चीस क्वान्टिटी आ रही है। फिर मैंने क्या किया, फिर मैंने पाँच सौ तिरालीस रुपये पे सबसे पहले यहाँ पे बाई किया, ये देखो यहाँ पे किया। फिर मार्केट नीचे आई दोबारा, मैंने पचास क्वान्टिटी और बाई कर ली। फिर मार्केट और नीचे आई तो मैंने फिर और मैसेज आ रहे हैं एक मिनट, फिर मैंने देखो सौ क्वान्टिटी बाई की, फिर सौ और बाई की, दो सौ बाई की, फिर मैंने उनको एक साथ सेल कर दिया। कितने प्राइस पे? पाँच सौ के प्राइस पे। मतलब कि शुरुआत मेरी कहाँ से हुई थी गाइस, मेरी पाँच सौ तिरालीस से बाइंग शुरू हुई थी, पाँच सौ तिरालीस से यहाँ ये वाला है, और पाँच सौ छब्बीस, पाँच सौ, पाँच सौ पचासी कंपाउंडिंग कर करके मैंने अपना लॉस रिकवर कर लिया और मेरा प्रॉफिट है अब तीन हज़ार रुपये। ऐसे करके मैंने अपना लॉस को तीन हज़ार के प्रॉफिट में कन्वर्ट किया। तो short straddle बुरा नहीं है गाइस, क्योंकि जनवरी चल रहा है और मुझे ये बात पता है, मैं आपको बताना चाहता हूँ जनवरी के अंदर short straddle के अंदर थोड़ा सा प्रॉफिट होने के चांस कम रहते हैं। क्यों? क्योंकि बजट से पहले वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होती है गाइस। ये रीज़न होता है कि थोड़ा सा short straddle के अंदर प्रॉफिट कम हो सकता है, पर हम तो भाई करेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा भी रोज़ रोज़ करके, ऐसी बात नहीं कि नहीं दिखाऊंगा, मैं दिखाऊंगा। और ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए सब्सक्राइब करें, बस यही करना चाहूँगा। ओके, आज काफ़ी लोगों ने मेरे को मैसेज भी किया कि सर आपके एनालिसिस से मेरे को प्रॉफिट हुआ, मेरे को बहुत खुशी हुई गाइस। किसी किसी का लॉस भी आ गया था पर बाद में प्रॉफिट भी आ गया। तो जो मेरे से बात करते रहते हैं या फिर मेरे साथ जो जुड़े हुए हैं उन सबका प्रॉफिट हुआ है। ओके, तो कोई भी क्वेरी हो आप मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हैं, सबका मैंने व्हाट्सएप पर रिप्लाई आज कर रहा हूँ और करूँगा भी। अपना कीमती समय देने के लिए पूरे दिल से धन्यवाद।